मौसम विभाग ने अंदेशा जताया है कि उच्च इलाकों में भारी हिमपात हो सकता है। निचले इलाकों में ओलावृष्टि के साथ बारिश की आशंका है। केदारनाथ धाम में रविवार शाम चार बजे से बर्फ पड़नी शुरू हो गई। वहीं दूसरी ओर बद्रीनाथ, हेमकुंड साहिब और यमुनोत्री में भी हल्की बर्फबारी हुई। उत्तराखंड में सोमवार को ऊंचाई वाले क्षेत्रों में भारी हिमपात और निचले इलाकों में बारिश और गरज चमक के साथ ओलावृष्टि की संभावना है। मौसम विभाग ने सोमवार और मंगलवार को अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में भारी हिमपात को लेकर ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया है। ऊंचाई वाले इलाकों में रविवार देर शाम से बर्फबारी का दौर शुरू हो गया है। बद्रीनाथ, हेमकुंड साहिब, केदारनाथ, हर्षिल, यमुनोत्री धाम सहित आसपास की पहाड़ियों में हल्का हिमपात हुआ है, जबकि निचले इलाकों में बादल छाए रहे। देहरादून में धूप और बादलों की आंख मिचौली चलती रहती है। प्रदेश की ज्यादातर क्षेत्रों में शनिवार शाम से ही बादल मंडराने लगे थे। रविवार को दिन के समय कई बार बारिश के आसार बने, लेकिन बारिश नहीं हुई। जब देर शाम से चार धाम सहित अन्य ऊंची चोटियों पर हिमपात शुरू हो गया। निचले इलाकों में बादल छाने के कारण न्यूनतम तापमान में भी बढ़ोतरी हुई है। मौसम विज्ञान केंद्र के निदेशक डॉक्टर विक्रम सिंह के अनुसार प्रदेश में अगले तीन दिन बादल छाए रह सकते हैं। उत्तरकाशी, चमोली, रुद्रप्रयाग, बागेश्वर और पिथौरागढ़ में सोमवार से मंगलवार को 2800 मीटर से अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में भारी हिमपात का ऑरेंज अलर्ट है।